सासंगत जी प्रेम से कहना सासंगत वाक्य ही इस प्रभु इश्वर परमात्मा निराकार का जो बोध हासिल कर लेता है उसके जीवन में उजाला आजाता है उसके मन में रोशनी आजाती है उसके भर्मों की दिवार गिर जाती है जो भरम पाल कर वो सारी उमर बिताता चला जाता है जिसके कारण ये दूरियां बनी रहते है वो भ्रम जो हैं उनका नास हो जाता है जैसे दीपक के जलने से अंधेरे का विनाश हो जाता है इसी तरह से ये ज्यान उजाला पाकर ये भ्रहम और भ्रांतियां मिट जाती है जो इनसान के साथ ऐसी जुड़ी हुई है जिसके कारण इनसान ये दिवारें खड़ी करता है जिसके कारण एक दूसरे पे जुल्मों सितम करता है तो इसलिए महापुर्ष संत जन यही संदेश यही पैगाम हमेश्या दिये चले गए हम कि नाता जोड़ना है तो इस ईश्वर से जोड़ना है इस पारभ्रम परमात्मा से जोड़ना है जितनी तीवरता से हम संसार के साथ जुड़ते हैं जितने हम लोब लालज के साथ जुड़ते हैं दुनियावी आकर्षणों के साथ जुड़ते हैं, दुनियावी सामानों के साथ जुड़ते हैं, कहीं पर वही तीवरता, वही इंटेंसिटी हमारी इसके साथ जुड़ने की हो और जुड़े रहने की हो, तो वास्थिक्ता में हमारा ऐसा सुन्दर वजूद हर किसी का बन जाए और जब इस तरह से इस रूप में जुड़ जाते हैं फिर हम इंसानों के साथ भी जुड़ जाते हैं फिर इंसानों से दूरियां रह नहीं सकती हैं इन्सानों से दूरियां इसलिए हैं क्योंकि पर्मात्मासे दूरी है, तो इसलिए महापुष्ब्संत जनों का कतं, क skipping कि इन्सान तुछ इस प्रकारश से, इस प्रवु पर्मात्म ईश्वर के साथ ही अपना नाता जोड लें, अपनी आत्मा का कल्यान कर लें, और इस मन को भ वे प्रीत भावनाओं से अपना दामन छुडा ले और इस मन में खड़ी हुई वे प्रीत भावनाओं को दफन कर दे इस मन में खड़ी हुई दिवारों को गिरा दे जैसे दास ने कल परसो भी यही कहा है कि लव रेकोगनाइज़ नो बैरियर्यर्स like I said day before yesterday another saying, another words used by a poet that stone walls do not make a prison nor iron bars a cage the poet writes that stone walls do not make a prison nor iron bars a cage because this is for those as I said that those who have realized this truth those whose soul and heart is illumined those who have now come to know the truth the ultimate truth the universal truth for them stone walls do not matter they are not imprisoned in their preconceived notions because preconceived notions they act as a lock a closed door here saints and sages they are talking about opening up to think out of the box reality not illusions not beliefs based on ignorance opponents we are telling them no matter where they have been different no matter where they have been the molecules as well no matter where they have been they have been और एक लोहे के सलाखे इस प्रकार से उनके लिए पिंजरा नहीं बना पाते हैं जहां पर अमीर खुसरों के हम वो पंक्तियां पढ़ते हैं जहां पर उन्होंने प्यार की बात कई है पिया की बात कई है उनके कितने गजलें कहावतें तो उन कहावतों में ऐसे रिडल्स भी हैं ऐसी पहेलियां भी हैं और एक पहेली जहन में आती है जो उन्होंने कही के बीसों का सर काट लिया ना मारा ना खून किया तो सुनने वाले हरान के सर काटा गया है और उस सर काटे को ये कहा जा रहा है कि ना मारा ना खून किया कि ना मारा है ना खून हुआ है सर काटे तो मर भी जाता है और खून भी चारों तरफ बिखर जाता है लेकिन ये पहली कहने वाला जानता है कि वो कह क्या रहा है लेकिन जो सुन रहा है उसके पल्ले कुछ भी नहीं पड़ रहा है और है कितनी साधारन सी बात जो वो कह रहे हैं कि बीसों का सर काट लिया तो बीस सर क्या बताए कि दस हाथ के नाखून और दस हमारे पाउं के नाखून हमारे नाखून नेल्स जब बढ़ जाते हैं तो हम नेल कटर से काड़ देते हैं तो वो कहते हैं यह उसका सर है नाखून का सर है अब नाखून काड़ दिया तो कौन सा खून हुआ क्या मरा अब ये साधारन सी पहली है और वो साधारन सी पहली हमें उलजा देते है और यहां पर तो कहां पर मंजल की बात हो रही है परमात्मा की बात हो रही है और प्रिवेडिंग एंटिटी की बात हो रही है सैलवेशन की बात हो रही है तो इसके लिए भी हम अक्सर उलज जाते हैं कोई छोर नहीं नजर आता है इसलिए संत महात्मा साधन बनते हैं ब्रह्म ग्यानी साधन बनते हैं जैसे वो भी एक कोट जहन में आ रही है अंग्रेजी में कि एंटीक्स अर थिंग्स विच जेनरेशन बाइस which the next generation gets rid of and the following generation buys at amazing exorpean prices कि वही चीज जो पहले थी बुजर्गों के पास next generation आई, they got rid of it and then the following generation they had to buy it back at exorpean price कितनी कीमत चुका कर जो पहले बुजर्गों ने हासिल किया था लेकिन आगे जो वक्त आया, वो ऐसा वक्त आया कि उन्होंने उसको तज दिया, उन मूल्यों को तज दिया, वो human values को तज दिया, वो peace, वो सकून को उनके हाथों से निकल गया, लेकिन वही सकून, वही values, वही फिर से स्थापित करने के लिए उसके बीच में कितने कीमत चुकानी पड़ी, तो इसलिए महापुष कहते हैं कि सभी इस परकार से जाग रुक रहें, कहीं पर ढील ना आने पाए, कहीं पर भी हाथों से निकल ना जाएं, ताकि फिर से कहीं उसको हासिल करने में कितनी बड उसकी प्रती सजकता बनी रहे ता कि हमारे जीवन में हमेशा ही वो महत बना रहे वातवरन सुंदर बने रहें और चारों तरफ अमन हो शांती हो चैन हो इस प्रकार से सभी के भावनाएं उत्तम बनी रहें जहां पर मिलवर्तन हो भाई चारा हो सहन शीलता हो जिसको टॉलरें कहा जा रहा है तोड़ इस 16th of November which is dedicated by UNO as a day of tolerance every 16th of November this is this day is dedicated as a day of tolerance and we are talking of tolerance and we are seeing intolerance all around as we heard the words of wisdom in these three days to that there is so much intolerance and that's why we are seeing so much devastation that's why we are seeing so much bloodshed that's why we are seeing the breaking of families because the family members if they are not tolerant to each other the very fabric of a family that also gets shattered and so does the happiness that also flies away like a bird flies away with its wings and we are deprived of it so tolerance saints and sages have always taught us to be tolerant we have to coexist peacefully we have to appreciate the differences sales talked about unity not uniformity saints taught us the importance of unity but what had happened and what has happened and what is happening that certain segments of society in whether they are from the religious groups or established religions or those are still divided in clans and castes and creeds so they are intolerant but saints are tolerant the established religions they have been taking use of force to convert others fear psychosis so that they adopt their religion they want to bring about uniformity I wear a turban you also wear a turban otherwise you will be no more seen the prophet I respect you also respect that prophet the scripture I read you also read that scripture then you are safe so what we are seeing such an intolerance and other on the other side the awakened ones those who are aware of the truth the realized souls those who understood the teachings of the saints and prophets so they believe in unity and diversity not in uniformity so saints this point has been hammered once again and again that we have to be tolerant another example which I have been quoting many times that a husband was reading some book and wife came and asked him to have supper and the husband says just a few minutes more wife returned and after fifteen twenty minutes again she arrived have dinner have supper and again husband says wait few minutes again she leaves and third time when she comes and again says come have supper now the husband was so restless that the book he was reading he flended towards the wife and the sharp corners of the book due to that the wife's forehead started bleeding got bruised now the wife picks the book which the husband had thrown towards her and when she lifts the book the title of the book the title of the book was tolerance so that sort of you can say hypocrisy or whatever name you can give by words we are mentioning humility we are by words we are mentioning we are mentioning tolerance of unity of unity of oneness of harmony of God is one but when it comes to living it when it comes to believing we don't consider God as one once again we claim that Allah is different and Ram is different so it is pray to God Almighty that may God bless everybody with wisdom so that everybody lives such a life which is possibleieme look at us and demands and miracles which are all different which are the same ways such a lot that we are looking for Jalut e and Ram who and Ram has two feelings about Ramal Archwarite हैं हम अभिमानी बनते हैं हंकारी बनते हैं लेकिन फिर भी अपने आप को मानते हैं कि हम राम वाली श्रेणी में हैं कुछ पंतियां ध्यान में आई जो किसी ने कहीं कि मैंने मैसूस किया है उस जलते हुए रावन का दुख जो सामने खड़ी भीड से बार बार पूछ रहा है कि तुम में से राम कौन है यानि कि रावन को जलाने वाले उनके अपने खुद उनकी क्या वस्ता है उनके मन की क्या वस्ता है उनके विवार कैसे है उनकी चाल कैसे है और रावन भी मानो ये कह रहा हो कि चलो राम तो मेरी तरफ तीर फेंके तो वो तो बात और है लेकिन तुम कहां पर खड़े हुए हो जो मुझे जला रहे हूँ इसका मतलब बात फिर वही आती है कि अपने हमारा मन ही रावण बन जाता है अपने इस मन में बैठे हुए इस रावण को ही हमने जलाना है इसी को मिटाना है तब ही बात सिक्ता में हम राम की श्रेणी में आएंगे राम कानु करन करने वाले बनेंगे राम कानु सरन करने वाले बनेंगे राम के सच्चे उपाशक बनेंगे तो दास औरदिक शब्दों का सहरा नहीं लेगा समय काफी आगे बढ़ चुका है और यही अरदास करेगा कि दातार कृपा करे कि जिस मकसद के साथ ये समागम का आयोजन हुआ जहां पर ये सुन्दर रूप बने जहां पर हजारों मील के सफर सैक्रों मील के सफर तै करके आप सभी यहां पर पहुँचे और इस समागम के रूप को एक सुन्दर रूप दिया जिसमें कितने कितने प्रकार की सेवाई हुई है कितने प्रकार के तब त्याग हुए है और परबंदक महापुर्शों ने भी इसमें योगदान दिये सेवदल ने योगदान दिया तमाम साथ संगत का महतुपूर्ण योगदान इसी तरह से और कितनी गॉवर्मन्ट और सेमी गॉवर्मन्ट एक और्गनाइजेशन्स ने डिपार्टमंट्स ने सहयोग दिया तो अभी यही अर्दास की दातार किरपा करे आप अपने अपने घरों को लोटेंगे और यही जो यहां से महक आपने यहां स्थापित भी की और उसको और ज्यादा मजबूत करके अपने अपने घरों को लोटेंगे तो वहाँ पर भी यही मानवता इंसानियत को और मजबूत करते चले जाएंगे प्यार भरे वातवरन स्थापित करते चले जाएंगे और चारों तरफ एक सुन्दर रूप देने में अपने योगदान देते चले जाएंगे सेवा सा संग सुम्रिन करते हुए गुर्सिक गुर्सिक आदर सत्कार करते हुए कोई गुर्सिक किसी गुर्सिक कई निरादरी ना करते हुए एक सत्कार का भाव मन में लिये हुए बच्चे बच्चे का दास बन कर हुकम के अनुसार आशे के अनुसार गुर्मत के अनुसार अपने इस जीवन के सफर को तैक करते चले जाएंगे यही एक शुकावना इसी प्रात्ना इसी अरदास के साथ दास आप से इजाद़ चाहेगा साथ संगाजी धन